तो आप हम करते हैं question number 7 A cylindrical bucket 32 cm high and with radius of base 18 cm is filled with sand This bucket is emptied on the ground and a conical heap of sand is formed If the height of the conical heap is 24 cm find the radius and slant height of the heap तो इस question का diagram मना लेते हैं इससे काफी कुछ clear हो जाएगा एक cylindrical bucket है जिसमें मिट्टी भरी भी है sand ठीक है इस से लेंटिकल पकेट की हाइड दीवे 32 और बेस रेडियल से 18 इसको हम काली कर रहे हैं एम्टी और इस पर से जो सैंड निकल रही है है वो से एंड क्या कर रहे है को निकल शेप ले रही है ठीक है एक कौन मन रहा है कौन की हाइट है और कौन की रीडियस हमें पता करनी है और कौन की स्लाइंट हाइट हमें पता करनी है ठीक है तो इस पिंचिपल में एक शीरीज सी बात है कि जो मिट्टी निकलेगी वो से लेंडर में से निकलेगी मतलब से लेंडर का जो वॉल्म है वो कनवर्ट हो कि कौन में बन रहा है तो हम से लिंडर का वॉल्म विकाल देते हैं वॉल्म आप सिलिंडर या हम ऐसा कहा देखते हैं वॉल्म आप सेंड इन वह जाएगा पाया इसक्वरेज को पाया रहेगा आर कितना एटीन इसक्वर मतलब एक तर इसक्ता थाटीटू यह सेंड कनवर्ट होके कोन बन रहा है तो कोन का वॉल्यूम अदब जो हीप बन रहा है वॉल्यूम ओप हीप विच इस कोनिकल वो क्या हो जाएगा पाय आर स्क्वर इसका आर तो आर यह हो जाएगा अब जैसा कि मैं पहले बदा चुका हूं कि जब भी हम एक शेप से दूसर शेप में जाते हैं तो वॉल्यूम सेंग रहता है इसका मतलब यह दोनों वॉल्यूम एक्वल हो जाएंगे तो पाय आर स्क्वर इन्टो 24 इकोस्टो पाय इन्टो 18 इन्टो 18 इन्टो 32 दिवाईट की तेपल से जाएगा आज स्क्वार एकोल टो आ जाएगा 18 इंटू 18 इंटू 32 डिवाइड बाइड बाइड 24 ये 8 की टेबल से जा रहा है 8 4 जा 32 8 3 जा त्री 680 ठीक है 64 24 इंटू 18 24 इंटू 18 आ जाएगा कुछ गरपर लग रही है यहां पर अच्छा कोन का जो वॉल्म होता है वो वन बाइट रिपायर इसको रहता है ठीक है तो यहां भी आदाएगा वन बाइट त्री तो यह त्री से मंटिप्ला हो जाएगा यह त्री क्योंकि यह डिवाइट में था तुम्हाँ चला जाएगा मल्टिप्लाइगा तो यह हमारा आता 432 इंटू 3 और हो जाएगा कि 96 1296 आर इसको हमार बाद आ गया 1296 1296 का रूट लेने के लिए आप इसके प्राइम फेक्टर ले जकते हैं ठीक है तो 1296 के प्राइम फेक्टर ले लेते हैं 1296 2 से दिवाइड हो रहा है 2 6 जा 12 9 2 से दिवाइड हो रहा है 2 8 जा 2 4 जा 8 9 में से 8 गया 1 और 6 16 2 8 जा 16 ठीक है अभी जा 2 से दिवाइड हो रहा है 2 3 जा 6 2 2 जा 4 2 4 जा 8 अभी जा 2 से हो रहा है 2 1 जा 2 2 1 जा 2 3 3-2 1 1 जा 2 12 2 6 से 12 2 2 से 4 जा 2 2 से दिवाइड हो रहा है 2 8 जा 16 51 2 जा 2 जा 2 जा 2 जा 3 से दिवाइड है 3 3 2 से दिवाइड है अब पेर बना लेते हैं एक पेर लोग तो कि मुल्टिप्लाय कर देते हैं तो हमारे पास जो आ राएगा वह आ जाएगा आएपा सिक्स है ऑा गया तो एल्ब निकाल सकते हैं clique यह आई स्कूर्यक्थ सबाइब देहिए हो गया ईड्रोय हमारे पार थे रधारी इद पार्टी जैटिस्प्र देश्प्र यह आ गया 1872 इसके भी प्राइम फेक्टर निकाल जाते हैं इसका भी अंडर रूट निकालने के लिए 1872 के प्राइम फेक्टर आज निकालने के लिए से डिवाइड भाइड होगा है टू नाइन जा 18 टू टीजा चीच अब्सक्राइब साफ़ित को तो याक को को बज्कवार रोचन्य को कि इसवीट हो राइए उनês कैसे हो थे अब च देवाई होने के लिए इन सबका संुम से भूइओक यह 7 plus 1, 8 plus 1, 9, 9, 3 divided हो रहा है लो तो 3, 3, 3 जा 9, 2 बच्च के अकेला तो यह से मल्टिप्लाए होगा, तू तू जा फूर फूर त्री जा ट्वैल त्वैल और यह अंदर आ जाएगा अकेला ठीक है तो हमें पास एल क्या जाएगा त्वैल तू टॉट ओ तर्टी ठीक है सही हम यह चाहते हैं कि हर इस्टुडेंट तक यह वीडियो पहुचे कमेंट करिए सब्सक्राइब करिए लाइक करिए शेयर करिए धन्यवाद